एह स्पिरिचुल सेग्मेंट, एमसी इंशुरेंस सर्विसेज वह नों स्पॉंसर कीता गया है 604-507-6666 ते पोन करो Once again, welcome back to the segment अज दे स्पिरिचुल सेग्मेंट विच मेरा साथ दिन वे स्वामे चैतने कीरती जड़े साड़े महमान में नमी दिली तो काफी सारी इनने किताब मा लिखे हैं ते हाली विच नॉर्थ अमेरिका दे टूर ते आए ने और शोनल बड़े लंबे समय तो जोड़े हुए ने ते इनना दा मुख मेसेज जो है लोकानों ही चैतन करना कि किस तरीके इनल अपनी पहचान की दी जा सके तो आपका तूर कैसा रहा पहले कि उसके बार में बड़ा नॉर्थ अमेरिका टूर पे आया और पास्ना मेरिटीशन के उपर आप फोकुस कर रहे हैं कैसा आपका टूर रहा मेरा टूर बहुत संदर रहा और मैं बहुत खुश हूं इस तूर से कहीं भी कुछ समस्या नहीं आई और अमेरिका के कुछ शेरों से घुमने के बाद मैं वैनकूर सबसे बढ़ी अलग रहा है मुझे यहां बहुत अपने मित्र हैं, पैचान अच्छी है लोगों से, तो बहुत, I feel at home here. जीवन में संतुलन नहीं है, तो जब जीवन में ध्यान आएगा, तो संतुलन आएगा, ध्यान का मतलब है कि आप अपने भीतर भी अपने आपको संतुलित करो, और बाहर के जीवन में भी संतुलित करो, जीवन में भी संतुलित करो, जीवन में भी संतुलित करो, जीवन में तो टैम नहीं देते हैं, फिर पश्टाते हैं, फिर पश्टाताब होता है कि ये मैंने जीवन गर्थ कर दिया, तो उशो का जो संदेश है कि आप जरूर रिच बनो, जरूर समर्द्ध हो जाओ, लेकिन अपने अंदर की समर्द्धी को भी टटोलो, जो आपको परमात्मा से मि कोई किसी किसम का पर्चार कररая है, कि माहिन आप जो है अपना किसी मूर्थी पे लगाएं, किसी चीज़ पे लगाएं, खाली रहने दे दमाग को, कुछ ना होने दे, जब हम कहते है, ध्यान का असल में मतलब क्या है? स्वामी जी ये बताई है ध्यान का मतलब है कि जिस संपदा को आप लेकर पैदा हुए हैं वो उसे बिना जाने मरनी जाएं उसका अनुभव करें अनुभूती करें उसकी एक्सपीरियंस करें और उसके लिए कुछ ध्यान की विधिया होती हैं सबीस कालों से चलती आ रही हैं शिव पारवती के समय से चली आ रही हैं शिव ने 112 विधियां दी पारवती को अपने को जानने के लिए तो गोरखनात ने दी कबीर ने दी बहुत सारी विधियां है लियान की और जो से गुरु नानक देव जी ने में समर्ण कराय का सुरती रखो सेल्फ रिमेंब्रेंब्रेंस जी इस मोर इंपोर्टन देन बिंग लॉस्ट इन दे वर्ड तो ध्यान का अर्थ है सेल्फ रिमेंब्रेंस आत्म अनभूती चाहिए आत्म बोध चाहिए क्या होता है कि हम वस्तू में इतना टक जाते हैं बाहर की दुनिया की सारे समोहन में जाते हैं लेकिन जो देखने वाला है जो हमारे भी तरद्रश्टा है जो विटनेसिंग कॉंशनेस है उसको बोल जाते है उस विटनेसिंग कॉंशनेस को साक्षी भाव का जो समरंद दिलाने वाली बात है उध्यान है तो इस ध्यान से क्या बेनेफिट क्या होता है जब आप में परवर्तन क्या आता है आपका कैसे जीवन में नजरिया बनता है कैसे आपके लाइफस्टेल में या आपकी सोच में अंतर आता है ध्यान जो है वो बेसिक ट्रांसफरमेशन है बड़े क्वालिटेटिव चेंज आते हैं जो काम आप छे घंटे में कर रहे थे आप ती सबढ़ बने, आपकी समस्किरी ज़न में ले आता है और भी तोड़ेशन हैं और तो पूस अनरजी बन दिएशन है और अस जो मात है यह र кож़ बनते घंटा है. then you have enough time to give it to yourself and which is needed to nourish yourself अपसलुट स्वाम जी ये बताइए हमे के सदियों से हम भगवान को मानते हैं भगवान को जब भी हम बात कर तो हमारा सेर उपर को ही जाता है हाथ उपर को ही जाता है कि भगवान को हमने प्राक्ति करनी है आज दियान का माध्यम ये भी इस्तेमाल किया जारा है कि आप प्रामात्मा को मिल सकते हैं और जब हम कहते हैं भगवान हमारे अंदर ही है इससे क्या मतलब है? और भी हम आप देखो कितना भी बाहर देखो वहान मिलने वाला है नहीं वो भांतिया है जब तक आप अपने भीतर अनभव नहीं करेंगे and everybody is carrying that seed, that potential of godliness within him. और उसका मार्ग है ध्यान और उससे जो आपको enlightenment मिलती है, जो बोध मिलता है, जो जागर्ती मिलती है, जो illumination मिलती है, उससे आप, आपकी आँखों में दिविता आ गई, तब आप मेरे लिए भगवान है, सारी दुनिया भगवान है फिर, तो कंड-कंड में भगवान है फिर, लेकिन पहले अंदर अपने अनभव करना पड़ेगा, किसी और के नहीं, if you cannot experience within yourself, you will not be able to experience out there also. आपसलूट तो फिर वही बात आती है, क्योंकि आपका जो यह होता है प्रोग्राम दो तीन दिनों में आप यह सारी बाते हैं, पर आज हमारे दर्शकों को ज़रूर हम चाहेंगे आप से बेनिफिट लें, कुछ विदियां जो घर में ही बैठे वो इस्तमाल करके आपने आपकी उस अवेरनेस को बेटर कर सकते हैं, कुछ अंदर डीप जा सकते हैं, कैसे शूरू करें? सबस्यादा सरल विदी है, वो जिसकी मैं जिसको लेके मैं टूर पे निकला हूँ, वो विपस्तना है, पर ओश्या ने उसके साथ नियो विपस्तना जोड़ा है, क्योंकि विपस्तना जो है, जनरली ये समझायाता है, कि आप आठ घंटे, दस घंटे सिरु बैठी रहेंगे, उससे तो जड़ता आएगी, उससे तो आप और मुर्षा में चले जाएगे, उसमें आपकी नर्जी सो जाएगी, तो ये जो विपस्तना है, इसके पूर्व तैयारी में ओश्यो कहते हैं, कि पहले आप अपनी उर्जा को सांस के माध्यम से जगाओ, सांस को संतलित करो, उसको एक रिदम दो, रिदम आपके पास होती है, लेकिन हम तनाव में, डिप्रेशन में, भाग दोड़ में अपनी रिदम खो बैठते हैं, तो वापस आप अपनी सांस को देखना शुरू करेंगे, और जहां हमारा ध्यान होता है, वो जिस गहरी चले जाती है, अपनी सांस को आपको भी पसना ध्यान लग जाता है, सरलता से, तो पहले हम उस स्थान पर उस स्थान पर उस स्पेश में लाने की तैयारी करवाते हैं लोगों से, दूसरा यह है कि आदमी के भीतर खुब कुड़ा का बाड़ा भरा हुआ है, सारी दुनिया के कच्रे माइन में आ गए हैं, तो वो उसको डिटॉक्स करते हैं कि थोड़ा वो मन खाली हो जाए, जो मन के बोज हैं, इमोशन के जो सप्रेशन हैं, वो सब उससे मुक्त हो वो दो आ सचाथ जो सब्सक्राइब दो अगरा जाया है, फिर सहजता से विपस्ना में ले जाया जा सकता है, तो नियो विपस्ना की कांशप्त ही है, कि फस्ट यों के बाड़ा, फस्ट यो डांस, फस्ट यो वेक अप घूरेंजिय और जो नेचरली, देन देवरा नेचरल आपके शरीर और आत्मा के बीच में सेतू है। अगर इसके जुले पर आप सवार हो गए तो जो इसके शरीर के पार की जो स्थिती है उसका भी अन्वब हो जाता है। तब सांस बहुत शांत बहुत शितिल होती है। तो यह उसकी प्रतिया है। कोई गौड कह देते हैं, कोई वाहिगरू कहता है, कोई राम कहता है। जिस भी लफ से आप इसको बुलाना चाहें वो एक अलग बात है। पर जीवन का लक्षय की जब बात करते हैं, क्या हमारा पर्पस के यहां पर आनेगा। क्योंके इनसान जो है आज इस राट रेस में वैसे तो सदियों से क्या हमेशा ही रहा है। आज इंटरनेट का योग है तो हर चीज़ हमारे सामने आ जाती है। पर जीवन का मक्सद क्या होना चाहिए और कैसे आपने जीवन का बेहतर बना सकते हैं। इस कि वार्पस आप अपनी निजी जुद्गी दे सुनेरी पल याद रखता है। ओजगा जिथे यो रेंदा है ते प्यार पर्याज जीवन बतीत करदा है एक गल्ना ताहीं पूरियां हों दियाने जद किसे जगानू सजे हुए कार्च बतलिया जावी नमे करानू फ्रेमिंग तो लेके फिनिशिंग तक ड्रेपरी पेंटिंग तो लेके डेकुरेशन असेसरीस तक तुसी SK Home Designs निया प्रफेशनल सर्विसेज लेके अपने सुपन्यादेकार नू हकीकत बदल सकते हो कॉंटेक्ट करो संदीप कौर 604-825-9295 स्वामी चेतने कीरती जी साड़ेना सांज पार ने बहुत ही महद्धपूर्ण विशिद होते आज दे स्विर्च्छल सेग्में विच गलबा चल रही है जीवन दा मकसद की है किस तरीके ना असी आपनों पर बहतर कर सकने है हर क्वेक्टी जिस वी चीज विच आस्ता रखदा असनों मुबारक लेकिन नमी चीज हमेशा ही सानों पता होनी चाहिए फिर जदो आप्शन्स हों देने तस अनों रस्ता अख्तियार करना इजी हो जाता है आव इसे समझ देच और जान पूर जाएगा जी सवामी जी तो क्या लक्षे क्या होना चाहिए मनुश एक बीज है इसे सीड फार्म में अग्सिस्ट जब तक उसकी फ्लावरिंग नहीं होगी जब तक के वो अपने पूरे विकास में नहीं आएगा तब तक उसको रियलाइजेशन उसका जो प्रियोजन इस जमीन पर आने का पुरा नहीं होता तो जैसे एक आदमी बुद्ध हो जाता है एक आदमी गुरुनानक देव हो जाता है एक आदमी कबीर कृष्ण राम हो जाता है उन्होंने अपने बीज को फ्लावर तक लाने की साधना की तो उनकी ब्लास्मिंग होई उनकी फ्लावरिंग होई यह हर जगती का लक्ष होना चाहिए कि मैं जिस संभावना को लेकर पैदा हुआँ उस संभावना को के साथ मरनी जाऊँ उसको फली भूत करूँ वो फ्लावरिंग उसकी होनी चाहिए यह जीवन का लक्ष है कि आप जिस विकास के तल पर आपको आना चाहिए थे, जैसे आप पूरू जनमों में पशु भी रहे हैं, पक्षी भी रहे हैं, कुछ भी रहे हैं, लेकिन इस मनुष्य जनम का अर्थ है कि नौ अल्टिमेट पॉसिलिटीटीज आर देर फार यू टू अनफॉल्ड तो अनफ करते हैं, तो कुछ देर के लिए स्टरिंग होती है, लेकिन फिर जैसा रोजमरा की जिंदगी होती है, उसमें वो रैट रेस में मैं चाहता हूं, कि आपको आज यहां बे रजीब भीरत लेके आएं, तो मैं उनसे आगे जाओं, उनसे बहतर मैं बनूं, उनसे ज्यादा मेर पास डील्स हों, तो यह एक सोच जो है चलती रहती है दिमाग में, कैसे उसको स्टिल किया जाए, जैसे आपने एक एग्जाम्पल दिया था, वेपासना का, कैसे अपने आपको उस रस्ते के उपर लेके जाए, इसके लिए एक अंडरस्टेंडिंग जरूरी है, सम्भावना का पता नहीं है, आप उससे भी बहुत आगे जा सकते हैं, अगर आपको अपनी सम्भावना का पता हो, not competing with others, but competing with yourself, where you are, जो आज का सूरज आपने देखा है, कल का सूरज आपको वैसे नहीं पाए, थोड़ों से बहतर पाए आपको, क्योंकि देन यूर ग्रोइ से आप इतने आनन्द से भर जाते हैं, कि आप दूसरे से प्रतियोगता नहीं करते हैं, दूसरे की रेट्रेस में नहीं पड़ते हैं, आप अपने कुछ जगाने में लगते हैं, कि मेरी संभावना क्या है, you always, first responsibility is that you, whatever you have got, tap it, let it grow, and let it flower, right, so the competition is within yourself, not with anybody else, right, so the competition is within yourself, not with anybody else, you see, you have seen Buddhas, you have seen Krishna, you have seen Rama, in their glory, and the same glory is possible within you also, take their example and proceed, उनके जैसे आगे बढ़ो, उनके जैसे आगे बढ़ो, उनके जैसे आगे बढ़ो, उनके जैसे आगे बढ़ने के लिए आहम तोर के उपर, क्योंकि हम किसी ना किसी धरम के साथ जुड़े हुए हैं, और उसके उपर एक ची इस सोच ने हमें रोका रखा, फ्लावरिंग के लिए, कि हम उसकी बख्षिश को ही उडीकते रह जाते हैं, और समा अंता आ जाता है, क्या कहते हैं, बख्षिश तो मिलती है, लेकिन उसकी पातरता चाहिए, बरसात हो रही है, आपका बरतन उल्टा पड़ा हो तो आने आए और उसके लिए बहुत साधना और ध्यान की जरूरत होती है, पर मात्मा तो बरसी ही रहा है, उसकी कृपा बरसती रहती है, पर हम उल्टे घड़े हैं, उसमें आएगा क्या है, पांच वाइस का जिकर हमेशा ही किया जाता है, हर एक घरम में, हर एक तरफ यही बाते होती है काम करोद लोग मोहांकार जो है, लेकिन आज एगो जो है, ये एक बहुत बड़ा अटकन बन चुका है, जो हमें रोकता है अपने प्रोग्रस में, ना चाहते हुए भी हम जैसा समाज है, उसमें फिट होने के लिए, तो हमें बहुत अची बाते लगती हैं, इमानदारी की, मदद की, दूसरों की, या अपने आपको फ्लावर करने की, लेकिन जब सिर्पे पढ़ती है तब हम भाग जाते हैं, ये आम तोर पे देखा जाता है, तो कैसे अपने आपको और स्ट्रॉंग बनाएं कि जब हम पर पढ़ें, तो हम सिर्फ बातों तक ही सीमत ना रहें, उस आप, आप एक डाक्टर हैं, इंजीनियर हैं, कुछ भी हैं, वो आप आपकी आइडेंटिफिकेशन है, पर इस आइडेंटिफिकेशन से भी हम इतने इगोईस्टिक हो जाते हैं, तो अपने मूल सरूप को भूल जाते हैं, तो उस मूल सरूप का जो जानना है, कि मैं सच मे क्या हूं जैसे कहते हैं नहीं अहम ब्रहमास में वह सेल्फ रियलाइजेशन का मार्क है तो इतने पर जो अटक जाता है कि मैं यह हूँ मैं वह हूँ जो डिग्रियों से जुड़ गया जो अपनी दॉलत से जुड़ गया उसने एक गरत आइडेंटिफिकेशन पैदा कर लिया और उसके कारण एगो आती है और सारी दुनिया का क्लेश एगो के कारण है तो बिलकुल प्रहमास में वह से रियलाइजेशन वह दिखाई पड़ता है तब आपको दूसरे में भी वही दिखाई पड़ता है तक्त्व था मसी तुम भी वही हो तो फिर खतम आ जाते हैं and you become very sensitive, that with the ego and the clashes will not happen. I am ready to put a $3,000 to $4,000 to $4,000 to $5,000 to $5,000 to $5,000 to $5,000 to $5,000 to $5,000 to $5,000. But if someone comes to help, then maybe I can throw $10 to $10 to $10 to $10. So this is our thought, can we do this with the power of the God? This is not a hard time, that someone finds a hard time, that I will give up so much money, I will give up so much money, I will give up so much money, I will give up so much money. These are hard time, these are hard time, these are hard time to change. So you need to change yourself. And before that, you will have to go into your attention. You will also be able to change yourself. Before you change yourself, you will do everything from your overflow. Absolutely. It is not a difference between the people of the truth. It is not a difference between these things. But it should be genuine. First, it should come out of your real self. Compassion is a good source of meditation. Compassion should not be in your life. It will happen, it will happen. But it is a flowering of meditation. It is not before that. If you have learned from Neeti, if you have learned the Code of Conduct, then it will be good. It is not a business transaction. So if you have learned from Neeti, then it will automatically look at others. But the Pandit's approach is that, if you give up so much, then you will get you. If you don't do it, then you will die. So the world is running from the earth. The Swarga Nark, what you have learned from this, what you have learned from this. What is Swarga Nark? Is this a place in a situation that is talked about? Or in a life, which is our human condition, that is the Swarga Nark? Swarga Nark is not a geographical thing. They are more like psychological. Right. A neutral way, if you have worshipped, usal haven are now. Exactly. If you are weak, bewusst, you are as great. This has been veryened. The human condition, it is a collaboration. है यह एक शन है आप दोनों में से चुन सकते हैं कि आपको प्रसंद रहना है आनन्दित रहना है तो आप स्वर्ग में हैं अगर आप दुखी रहना चाहते हैं इगो से उलजना चाहते हैं दूसरों से कलाय करना चाहते हैं तो आप नर्क में हैं आपसलुटी यॉ आप जस्ट in the moment की जो बात की, के हर पल, हर शन जो है, उसी में आप खुश रह सकते हैं, या नरा दुखी हो सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है, it's a free will, it's a free choice you have, so what does mindfulness mean? Mindfulness means moment to moment awareness, I'm talking to you, if there is awareness with it, then I'm mindful, you are listening to me, and you are really here, and you are not gone here and there in your mind, then mindfulness is happening to you, I see you are totally mindful here, when you are here, and mindfulness is not mind, it's mindfulness means hosh, chetna, jagrat vakti, one who is not doing things mechanically, like a robot, what generally happens that somebody praises you and you become very happy, and somebody condemns you, you become very unhappy, outside circumstances control us, rather than we ourselves having control, so this means they have remote control about you, they can really press your buttons, and make you move, whichever way, but this is not the way of mindfulness, mindfulness, you don't react automatically, mechanically, you respond with full awareness, each moment, right, sobeerhe se u'the, sham tuk jho bhi aap kar rhe hai, uthna, behna, khana, pina, rehna, baat karna, kisi se mail milaap karna, ju, us ke saamae, us Gian अक्षी भाव जोड़े हुए हैं एक चेतना का तीर उस तरफ जा रहा है और दूसरा हिस्सा उसके अपने भीतर जा रहा है तो ऐसा अगर परवाद चल रहा है चेतना का तो आप माइंडफुल हैं तो इसके लिए ध्यान जो है तो बड़ा साधन है जिसके साथ आप स्वावजी आखर में हमारे दर्शकों को क्या मेंसिज देना चाहेंगा आप मैं यह देना चाहूंगा कि ध्यान को अभी तक बहुत गंभीर समझा गया है इस रिके वह बाद में करेंगे बड़ी गंभीर बात है ऐसा नहीं है ध्यान जीवन का हिस्सा है और इसको ध्यान को जीवन का हिस्सा बनाना चाहिए और इसको हस्ते खेलते करना चाहिए, playfully continue meditating. So I would use two words, meditate and celebrate. Celebrate your life and meditate you explore your being. So these two things are the two words, key words. बहुत खूब जी, हमें मान हैं कि आपके जैसे स्वामी जो है, दुनिया भर में जा कि ये परचार करने के जीवन का असल मक्सद क्या है? क्योंकि आज इस चीज की बहुत जरूरत है क्योंकि आज जिस कुए में हम फसते जा रहे हैं उससे बाहर निकलने के लिए ऐसे मेसेज़े बहुत जरूरी है आपका धन्यवाद आज दिनाल करदेजी आज दे इस प्रोग्रम दिये थे ही समापती फीड़बैक जरूर देना 604 603 755 पचवेंजा या फिर एमेल जरी समपर कर सकते हो अरफ्रीथ सिंग्षो एट जीमिल डाट काम स्वामी कीरती जड़े है चाड़े में मान सन तोड़े कुल वी जेकर कोई सवाल हुए थे साड़ना जूरूर समपर करना ताके जो एह हो जो बुद्धी जीवी आंदेने पुच की तोड़े तक वापसा सकी है खजद नालिया आप सब दे तनवादी हैं तोड़े तक पास तोड़े क्योंके असी जॉय टीवी तो समा करीद के तोड़े नहीं हर रोज महत्तव पुरून विश्या ते सांच पानने है तो दो महत्तव पुरून गलाने पहली गल्द महत्तव